जय श्री सच्चिदानंद प्रेमी भक्तों, भगवान हर मनुष्य को नहीं चुनते हैं। कुछ ही बिरले मनुष्य ऐसे होते हैं जिनको परमात्मा चुनता है। तो जो हम बताने जा रहे हैं वह क्या काम है जिसके लिए भगवान ने स्वयं चुन लिया है। दुनिया में काम तो बहुत सारे हैं, इतने काम हैं कि जिनकी गिनती नहीं की जा सकती है, लेकिन यह कौन सा काम है जिसके लिए भगवान ने स्वयं आपको चुना है? भक्तों, वह यह काम है कि भगवान की भक्ति। भगवान की भक्ति के लिए इंसान पता नहीं क्या क्या करता है। व्रत, पूजा पाठ, भजन, सुमरन बहुत कुछ करता है और सारे कार्य करते करते भी करता है, लेकिन सफलता क्यों नहीं मिलती है, असफलता ही क्यों मिलती है? इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे कारण यह है कि भगवान ने, परमात्मा ने आपको चुना नहीं है। वह बिरले ही मनुष्य होते हैं जिनको भगवान खुद चुनता है अपनी भक्ति के लिए। और यह नहीं कि जो धार्मिकता से भरपूर हैं उन्हीं को भक्ति मिलती है। जो दुराचारी हैं, व्यभिचारी हैं, झूठे हैं, छलिया हैं, धोखेबाज हैं, उनको भी भगवान अपनी भक्ति देते हैं, उनको भी चुनते हैं। लेकिन समय के अनुसार ऐसे बहुत से दृष्टांत हैं, अजामिल जैसे, और आपके जो रत्नाकर डाकू जैसे, और उनको भगवान ने चुना और उनको भक्ति दी और परम गति दी। तो आखिर ऐसा क्यों कि भगवान ने जो उन मनुष्यों को चुना उन्हें ही क्यों चुना? भक्तों, आप स्पष्ट रूप से समझ लें कि जिनका प्रारब्ध भरा हुआ होता है और उसमें कोई एक दो त्रुटि होती है, उस त्रुटि को रियलाइज न करके उस को सुधार करने के लिए, करवाने के लिए भगवान उसे उन्हें इस तरह से प्रताड़ित करता है, इस ऐसे कर्म करवाता है ताकि उनका वो जो प्रारब्ध है वो नष्ट हो जाए और उसके बाद में उनका मन शुद्धिकरण के साथ और भक्ति में लग जाए तो भगवान ऐसे मनुष्यों को स्वयं चुनते हैं। तो प्यारे भक्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान आपको चुने तो आप अपने अंदर से काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार को धीरे धीरे त्यागने का प्रयास करें। अगर जब इनको आप पांचों को त्यागने का प्रयास करेंगे धीरे धीरे जब इनकी कमी होगी तो आपकी सात्विकता बढ़ती चली जाएगी और एक समय ऐसा आएगा कि आपकी धार्मिकता इतनी परिपक्व हो जाएगी कि भगवान आपको अपनी भक्ति के लिए चुन लेंगे। और जब भक्ति के लिए आपको चुन लेंगे तो समझ लो फिर आपका कल्याण होने से कोई रोक नहीं सकता, आपकी तरक्की होने से कोई रोक नहीं सकता, आपको कोई दुख दे नहीं सकता, आपको कोई हानि दे नहीं सकता, आपको कोई पराजय कर नहीं सकता। तो भक्तों, अगर आपने ध्यान से सुन लिया हो और सुन करके अगर आप अपने जीवन में उतारेंगे तो कल्याण निश्चित है। जय श्री सच्चिदानंद।